हेलो दोस्तों, आप देखना शुरू कर चुके हैं Gyan Kosh और आज हम बात करने वाले हैं psl 2021 के Eliminator सेकेंड मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा इस्लामाबाद यूनाइटेड और PESHAWAR ZALMI के बीच। हम आपको बताएंगे दोनों टीमों की Playing 11, ग्राउंड रिपोर्ट, kon jitega इस मैच को और इस मैच के टॉस को। इसलिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और पास में बने बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए, जिससे कि आप एक भी अपडेट मिस ना कर पाएँ। बात करें अगर इन दोनों के बीच हुए हेड टू हेड मुकाबलों की, तो इन दोनों के बीच अभी तक कुल 14 मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से सात-सात मुकाबलों में दोनों ही टीमों ने जीत हासिल की है। अब अगर बात करें दोनों टीमों की Playing 11 की, तो हमें इस्लामाबाद यूनाइटेड की ओर से खेलते हुए नजर आएंगे उस्मान ख्वाजा, कालिन मुनरो, मोहम्मद इखलाक, शादाब खान, इख्तियार अहमद, आसिफ अली, हुसैन तलत, हसन अली, मोहम्मद वसीम, फ़हीम अशरफ और आकिफ जावेद। अब बात करें अगर PESHAWAR ZALMI की Playing 11 की, तो हमें PESHAWAR ZALMI की ओर से खेलते हुए नजर आएंगे हजरतुल्लाह जजई, कामरान अकमल, इमामुल हक, शोएब मलिक, खालिद उस्मान, सरफान रदरफोर्ड, रोमन पावेल, वहाब रियाज, उमैद आसिफ, मोहम्मद इमरान और मोहम्मद इरफान। बात करें अगर ग्राउंड रिपोर्ट की, तो ये मैच खेला जाने वाला है अबू धाबी के स्टेडियम शेख जायद स्टेडियम में, जहां की पिच बैटिंग फ्रेंडली है। यहां पर बड़े-बड़े स्कोर देखने को मिलते हैं। यहां का एवरेज स्कोर 165 रन है। यहां पर सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ज़्यादा जीतती है, लेकिन पिछले कुछ मुकाबलों से फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम जीत रही है, इसलिए यहाँ पर टॉस फैक्टर ज़्यादा मायने नहीं रखता। यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बैटिंग करना चाहेगी। बात करें अगर टॉस prediction की, तो हमारे एनालिसिस के अकॉर्डिंग इस मुकाबले में टॉस विनर रहने वाली है इस्लामाबाद यूनाइटेड। हाँ दोस्तों, इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम टॉस जीतेगी। बात करें अगर Match prediction की, इससे पहले आपको स्क्रीन पर एक व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा। ये लगातार back to back match pass करा रहे हैं। मैच तो पास करा ही रहे हैं, साथ में टॉस और सेशन में भी काफ़ी प्रॉफिट करा रहे हैं। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि एक बार इनके व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज जरूर कीजिए। ये नंबर आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देखने को मिल जाएगा। बात करें अगर Match prediction की, तो हमारे एनालिसिस और टीम परफॉर्मेंस को देखते हुए इस मुकाबले में इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम जीत हासिल करेगी। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Gyan Kosh. पास में बने बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए, जिससे कि आप एक भी अपडेट मिस ना कर पाएँ।